नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है TARUN yadav. स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel IQ mentor में। दोस्तों आज है 26 अगस्त ऑफ 2020, लेकर के हाजिर हो गए आज के फिर से बहुत ही महत्वपूर्ण current affairs को, जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दोस्तों आपको इस वीडियो में करंट के साथ साथ आपको STATIC GK भी देखने को मिलेगी, जो आपके लेटेस्ट एग्जामिनेशन ट्रेंड के अकॉर्डिंग बेस्ड है। और अगर आप यूपीएसआई, यूपी ट्रिपल एस सी इन सब की अपकमिंग वैकेंसीज को अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो ये वीडियो और ये current affairs, ये STATIC GK आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट के शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। इस वीडियो में हम हर एक तथ्यों को, हर एक बिंदु को, हर एक पॉइंट्स को पूरे डिटेल में प्रॉपर तरीके से समझेंगे। तो क्वेश्चन नंबर पहला हमारा कहता है, केंद्र सरकार ने हाल ही में ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए राष्ट्रीय परिषद का गठन किया है। परिषद का वर्तमान अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो परिषद का जो वर्तमान अध्यक्ष है वो है थावरचंद गहलोत। कौन है? थावरचंद गहलोत। 21 अगस्त 2020 को ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 2019 लागू किया गया था और 2019 की धारा 16 के द्वारा प्रदान की गई शक्तियों के अभ्यास में केंद्र सरकार ने सलाह देने के लिए ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए भारत में पहली 30 सदस्यीय राष्ट्रीय परिषद का गठन किया है और ट्रांसजेंडर समुदाय के अधिकारों की सुरक्षा के लिए और उपायों की निगरानी के लिए और मूल्यांकन के लिए ये 30 सदस्यीय राष्ट्रीय परिषद का गठन हुआ है। और परिषद के सभी राज्यों में ट्रांसजेंडर कल्याण बोर्ड स्थापित करने की और आवास, भोजन, स्वास्थ्य देखभाल और शिक्षा जैसी समुदाय की आवश्यक जरूरतों की देखभाल के लिए राज्यों के साथ साथ ये मिलकर केंद्र के भी साथ मिलकर काम करेगी। अगर इस परिषद की संरचना की अगर हम बात करें दोस्तों, तो इस परिषद में 30 सदस्यीय परिषद ये रहेगा, जिसमें से एक अध्यक्ष रहेंगे, एक उपाध्यक्ष रहेगा और 13 सदस्य रहेंगे, 14 मनोनीत सदस्य रहेंगे और एक सदस्य जिसमें जो सचिव शामिल रहेगा। और जो हम प्रॉपर तरीके से अगर समझे इसको, तो इसकी अध्यक्षता दोस्तों केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री करेंगे और इसमें 10 केंद्रीय विभाग और 5 राज्यों के और समुदाय के सदस्यों के प्रतिनिधि होंगे। और परिषद में स्वास्थ्य, गृह, अल्पसंख्यक मामलों, शिक्षा, ग्रामीण विकास, श्रम और कानून मंत्रालय के संयुक्त सचिव स्तर पर सदस्य हुआ करेंगे। और इसके अलावा पेंशन विभाग, नीति आयोग, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राष्ट्रीय महिला आयोग के भी सदस्य उसमें रहेंगे। और इस विधान के अनुसार परिषद के 5 मुख्य कार्य होंगे। कितने मुख्य कार्य होंगे दोस्तों? 5 मुख्य कार्य होंगे। ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के संबंध में नीतियों, कार्यक्रमों, कानून और परियोजनाओं के निर्माण पर केंद्र सरकार को सलाह देना होगा। और इसके अलावा दोस्तों ट्रांसजेंडर व्यक्तियों की समानता और पूर्ण भागीदारी प्राप्त करने के लिए डिजाइन की गई नीतियों और कार्यक्रमों के प्रभाव की निगरानी और मूल्यांकन करना भी इस नीति का या इस गठन जो हुआ है इसका मुख्य कार्य होगा। और सभी विभागों की गतिविधियों की समीक्षा करना और समन्वय करना भी इसका कार्य होगा। और ट्रांसजेंडर व्यक्तियों की शिकायतों का निवारण करना भी इसी मंडल का या इसी विभाग का काम होगा और केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित ऐसे अन्य कार्यों को भी ये पूर्ण रूप से करेगी और लागू करेगी। देन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कहता है उस कंपनी का नाम बताइए जिसने ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए द एनीवेयर स्कूल पहल शुरू की है। तो दोस्तों ये कंपनी का नाम है गूगल कंपनी और 12 अगस्त 2020 को गूगल ने दुनिया भर के 250 से अधिक देशों में वेयर द एनीवेयर स्कूल पहल शुरू की है और इस पहल से उन लाखों छात्रों को लाभ होने की उम्मीद है जो महामारी के कारण घरों से सीखने के लिए वापस आ गए। अगर इसके हम प्रमुख बिंदुओं की अगर बात करें जिसको हम STATIC GK बोलते हैं, तो इस पहल के तहत Google, Google Meet, Google Classroom, G Suite और अन्य उत्पादों जैसे उत्पादों में 50 से अधिक नई सुविधाओं को रोल आउट करेगा और गूगल उपयोगकर्ता को अतिरिक्त गोपनीय गो, ये गोपनीयता प्रदान करने के लिए गूगल मीट में कस्टम और धुंधली पृष्ठभूमि लॉन्च करेगा। गूगल क्लासरूम भारत में बंगाली, तेलुगु, तमिल, मराठी, उर्दू सहित 10 अतिरिक्त भाषाओं में उपलब्ध होगी और विश्व स्तर पर मंच चौवन से अधिक भाषाओं के लिए समर्थन प्रदान करेगा। इसके अलावा दोस्तों Google assignment learning management system के लिए एप्लीकेशन भी ला रहा है और जो शिक्षकों को छात्रों के काम का विश्लेषण, वितरण और ग्रेड देने के लिए मदद करेगा। और इसके अलावा गूगल क्लासरूम छात्रों को असाइनमेंट और उसकी गतिविधि देखने में मदद करने के लिए कक्षाओं पृष्ठ पर विजिट करने के लिए भी मिलेगा। देन बात करें अगर हम लोग गूगल की दोस्तों, तो गूगल की स्थापना कब हुई थी? 5 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई थी। इसका हेड हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर दोस्तों है माउंटेन व्यू में है। माउंटेन व्यू आपका कहाँ है? कैलिफोर्निया में। कैलिफोर्निया आपका कहाँ पे है? यूएसए में है। और अगर गूगल कंपनी के फाउंडर की अगर हम बात करें तो फाउंडर इसके दो हैं, लैरी पेज और सर्गी ब्रिन है। और ये गूगल कंपनी जो इंडस्ट्री है ये किन किन चीज़ों पर काम करती है? तो दोस्तों ये इंटरनेट सर्विस पे काम करती है, क्लाउड कंप्यूटिंग पे काम करती है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर बनाने का काम करती है, कंप्यूटर हार्डवेयर भी बनाती है। इसके अलावा एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे भी वर्क किया करती है और एडवर्टाइजमेंट का काम भी गूगल किया करता है। अगर गूगल के सीईओ या चेयरमैन की बात करें तो सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई है। और बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है दोस्तों, केंद्र सरकार ने हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी के कार्यकाल को कितने साल के लिए बढ़ा दिया है? तो दोस्तों इनके कार्यकालों को दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। प्रख्यात वैज्ञानिक जी सतीश रेड्डी को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ के अध्यक्ष के तौर पर दो वर्षों की सेवा और विस्तार कर दिया गया है। उन्हें अगस्त दो हज़ार अठारह में दो वर्षों के लिए इस पद पर नियुक्त किया गया था।
और कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने डीआरडीओ अध्यक्ष के रूप में रेड्डी के कार्यकाल के विस्तार को मंजूरी दी है। साथ ही 26 अगस्त के बाद दो वर्षों के लिए वह रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग डीआरडीओ के सचिव भी होंगे। और डीआरडीओ की अगर हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है defence research and development organisation. इसका मोटो क्या है दोस्तों? इसका मोटो है दोस्तों बालस्य मूलम विज्ञानम। क्या है? बालस्य मूलम विज्ञानम। इंग्लिश में बोले तो strength origin is in science. और डीआरडीओ का गठन कब हुआ था दोस्तों? डीआरडीओ गठन हुआ था उन्नीस सौ अट्ठावन में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है डीआरडीओ का? तो इसका हेडक्वार्टर है डीआरडीओ भवन न्यू दिल्ली में। और इसके जो डीआरडीओ के मंत्री हैं उनका नाम क्या है? राजनाथ सिंह है, जो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस है। और डीआरडीओ के चेयरमैन का नाम क्या है? तो डॉक्टर जे सतीश रेड्डी है। देन बढ़ते हैं हमारे आगे की तरफ। आगे क्वेश्चन हमारा कहता है दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों वो नियुक्त किया गया है जाकिर खान को। और जाकिर खान की बात करें तो जाकिर खान को दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। और दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन डॉक्टर जफरुल इस्लाम का कार्यकाल खत्म होने के बाद जाकिर खान को नया चेयरमैन बनाया गया है। और अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन का कार्यकाल तीन साल का हुआ करता है। अगर दिल्ली की बात करें दोस्तों तो दिल्ली क्या है? भारत की राजधानी है। यहाँ के चीफ मिनिस्टर का नाम है अरविंद केजरीवाल और यहाँ के दिल्ली के गवर्नर का नाम क्या है? अनिल बजाज है या अनिल बैजल भी बोला करते हैं। दिल्ली के अगर विधानसभा सीटों की संख्या की बात करें तो सत्तर है, लोकसभा सीटों की संख्या की बात करें तो सात है। उसके अलावा ये जो एक छोटा सा बिंदु आप देख रहे हैं इस स्थान पे मैप में दिल्ली हमारा स्थापित है दोस्तों। और दिल्ली की बात करें तो दिल्ली का अगर राजकीय पशु की बात करें तो नील गाय है, राजकीय पक्षी की बात करें तो वो क्या है? घर की गौरैया है। और इसके अलावा अगर दिल्ली की राजकीय फूलों की बात करें तो राजकीय फूल दिल्ली का गेंदा है। दिल्ली का निर्माण दोस्तों 1911 में हुआ था और संघ राज्य क्षेत्र का गठन 1956 में हुआ था। और एनसीटी का गठन कब हुआ था दोस्तों? तो एक फरवरी एक फरवरी उन्नीस सौ बानवे को इसका गठन किया गया था। देन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा कहता है सिक्किम के नामची में किस भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा जाएगा? तो दोस्तों उस खिलाड़ी का नाम है बाईचुंग भूटिया, जिनकी तस्वीर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। सिक्किम के नामची में भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान बाईचुंग भूटिया के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा जाएगा और यह स्टेडियम बाईचुंग भूटिया के जन्मस्थल दक्षिणी सिक्किम के तिनकीतम जिले से 25 किलोमीटर दूर है। कहां से? तिनकीतम जिले से 25 किलोमीटर दूर है। और भारत में अब तक यह, यह पहला ऐसा स्टेडियम होगा जिसका नाम किसी फुटबॉलर के नाम पे होगा। और साल उन्नीस सौ पंचानवे में भारतीय सीनियर फुटबॉल टीम में पदार्पण करने वाले बाईचुंग भूटिया ने 2011 में फुटबॉल से संन्यास लिया था। उन्हें उन्नीस सौ अट्ठानवे में अर्जुन अवार्ड मिला था और 2008 में उनको पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। अगर सिक्किम की बात करें तो दोस्तों सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। वहां के सीएम कौन है? प्रेम सिंह तमांग है। और सिक्किम के गवर्नर का नाम है गंगा प्रसाद। सिक्किम के लोकसभा और राज्यसभा सीटों की संख्या एक और एक है। और ये इंडिया का मैप में आप छोटा सा एक स्टेट देख पा रहे हैं, ये स्टेट क्या है? सिक्किम स्टेट है, जिसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 16 मई 1975 को हुआ था। अगर सिक्किम के हम लोग राजकीय पशु का नाम जाने या स्तनपायी राजकीय पशु का नाम जाने तो वो है सिरो। और दिल्ली के ओ सिक्किम के राजकीय पक्षी का नाम जाने तो वो है तीतर। और राजकीय पुष्प का नाम है भारतीय गुलाब। और वहाँ पे क्या है, राजकीय पुष्प की बात करें तो लाल वांडा है। क्या है? लाल वांडा है। देन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है दोस्तों, उस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए जिसने निर्माण श्रमिकों के लिए निर्माण मजदूर पंजीकरण अभियान की शुरुआत की है। तो दोस्तों ये शुरुआत किया गया है दिल्ली के द्वारा। 23 अगस्त 2020 को दिल्ली सरकार ने लगभग 18 सहायता योजनाओं को पंजीकृत करने और उपयोग करने के लिए निर्माण श्रमिकों के लिए निर्माण मजदूर पंजीकरण अभियान शुरू किया है, जो 24 अगस्त 2020 से 11 सितंबर 2000 11 सितंबर 2020 तक क्या होगा, निर्माण श्रमिकों के लिए एक मेगा पंजीकरण अभियान चलाया जाएगा। और इसके अलावा अगर हम बात करें निर्माण मजदूर पंजीकरण अभियान की, तो दिल्ली के प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र से लगभग 70 स्कूलों में विशेष पंजीकरण शिविर लगाए जाएंगे। यह विशेष शिविर निर्माण श्रमिकों को तकनीकी सहायता प्रदान करेगा और जो कार्यकर्ता है, कार्यकर्ता ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। जो ये वेबसाइट आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, e district dot Delhi G O V dot N I C dot in के माध्यम से वो कर सकता है। और विशेष शिविरों, शिविरों में भौतिक सत्यापन किया जाएगा। और इसका, इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों, तो इसका उद्देश्य है दिल्ली में श्रमिकों की अधिकतम संख्या का समर्थन करने के लिए। इसकी अगर एलिजिबिलिटी या पात्रता की बात करें तो हर वो व्यक्ति जो 18 से 60 वर्ष की आयु का है, है ना, तो 18 से 60 वर्ष की आयु के श्रमिक पंजीकरण के लिए पात्र हैं। और पंजीकरण के लिए आवश्यक दस्तावेजों की जो जरूरत है वो ये है, प्रमाण पत्र हो, फोटो हो, स्थानीय आईडी हो, है ना, और प्रमाण पत्र बैंक खाता हो या फिर बैंक खाता की संख्या हो या फिर आधार कार्ड का नंबर हो। अगर इसके प्रमुख बिंदुओं को थोड़ा सा और अगर हम जानें तो 15 दिवसीय अभियान जो है ये 24 अगस्त 2020 से 28 अगस्त तक दोस्तों चलाया जाएगा। लगभग सोमवार से शुक्रवार तक ये रहा करेगा, सैटरडे संडे ऑफ रहेगा। और अब तक लगभग 70,000 श्रमिकों ने योजना के तहत पंजीकरण किया है और सरकार उनके सत्यापन प्रक्रियाओं पर भी काम कर रही है। और इन आंकड़ों का विश्लेषण किया जाएगा और भविष्य में कार्य योजना को तय करने के लिए उपयोग किया जाएगा। उसके अलावा दोस्तों corporator, worker, grinder, construction site guard, concrete mixer और क्रेन ऑपरेटर, इलेक्ट्रीशियन, मैसन, कूली और अन्य भी इस पंजीकरण ड्राइव के माध्यम से अपनी नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर दिल्ली के बारे में हम थोड़ा सा जानें तो दिल्ली यूनेस्को की विरासत स्थल जिसका नाम है कुतुब मीनार, और उसके स्मारक, इसके अलावा हुमायूं का मकबरा जैसे हुमायूं टॉम्ब भी बोला करते हैं, और लाल किला का परिसर, ये तीन चीज़ें क्या है दोस्तों दिल्ली में यूनेस्को विरासत स्थल में पाई जाती है या नॉमिनेट किया गया है। कौन कौन सा? दिल्ली का कुतुब मीनार और उसके स्मारक, हुमायूं का मकबरा और लाल किला का परिसर। इसके अलावा हवाई अड्डे की बात करें दिल्ली की तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वहाँ पे, और सफदरगंज हवाई अड्डा है। इसके अलावा हिडन हवाई अड्डा भी दिल्ली में है। देन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है दिल्ली दंगा 2020 द अनटोल्ड स्टोरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसको तीन, इस पुस्तक को, को तीन लोगों ने मिलकर के लिखा है। मोनिका अरोड़ा ने लिखा है, सोनाली चितलकर ने लिखा है और प्रेरणा मल्होत्रा ने। ये तीनों ने मिलकर के क्या लिखा है, इस पुस्तक को लिखा है जिसका नाम है Delhi riots 2020 the untold story, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी जो होता है आपका सही जवाब हो जाया करता है। अब थोड़ा सा इसके बारे में अगर Static_gk या डिटेल्स में अगर जाने तो मोनिका अरोड़ा क्या है, वकील है पेशे से। सोनाली चितलकर क्या है, ये पेशे से राजनीतिक विज्ञान की छात्रा हैं। और प्रेरणा क्या है, ये अंग्रेजी की छात्रा हैं, जो दिल्ली विश्वविद्यालय के शिक्षकों द्वारा लिखित पुस्तक दिल्ली दंगा 2020 द अनटोल्ड स्टोरी गरुड़ प्रकाश, प्रकाशन द्वारा प्रकाशित होने के लिए तैयार है। ये भाजपा नेता कपिल मिश्रा की मौजूदगी में एक आभासी कार्यक्रम में सांसद के सदस्य और राष्ट्रीय महासचिव भूपेंद्र यादव ने इस पुस्तक का विमोचन किया है। और अगर इस पर हम ध्यान दें इस पुस्तक के बारे में तो ब्लूम्सबरी इंडिया ने 22 अगस्त 2020 को इस पुस्तक के लॉन्च को गिरा दिया था। ठीक है, किस कंपनी ने गिराया था? ब्लूम्सबरी इंडिया ने। और किताब के बारे में अगर हम जानें तो 190 पेजेस की जो पुस्तक है ये फरवरी 2020 में उत्तरी पूर्वी दिल्ली को प्रभावित करने वाली 3 दिवसीय हिंसा की कहानी प्रस्तुत करती है। और इस पुस्तक में मुस्लिम मॉब को दोषी ठहराया गया है और प्रमुख क्षेत्रों में हिंसा के लिए शहरी राज्यों के साथ शहरी नक्सलियों और जिहादियों को फ्रेम किया गया है। और इसके अलावा पुस्तक बुद्धिजीवियों और शिक्षाविदों की महिला समूहों द्वारा प्रकाशित हिंसा पर एक तथ्य, एक खोज रिपोर्ट जैसा दिखा करता है दोस्तों ये। और अगर इसके संस्थापक की हम बात करें तो संस्था, संस्थापक और इसके सीईओ कौन है, तो उनका नाम है दोस्तों संक्रांत सानू है। और इसका प्रधान कार्यालय कहाँ है, तो इसका प्रधान कार्य-, कार्यालय यानी हेडक्वार्टर जो है गुरुग्राम में है। गुरुग्राम आपका हरियाणा में है। देन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है उस कंपनी का पता लगाएं जिसने चेन्नई से कोयम्बेडू ने में अपने टीआरटीओ प्लांट के लिए ग्लोबल वाटर इंटेलिजेंस का 2020 का ग्लोबल अवार्ड जीता है। तो दोस्तों उस कंपनी का नाम है वीएटेक वाबग। क्या है? वीएटेक वाबग। बाईस, 22 अगस्त 2020 को वाटर टेक्नोलॉजी के प्रमुख वीएटेक वाबग ने चेन्नई के कोयम्बेडू में अपने 45 मिलियन लीटर ट्रीटरी ट्रीटमेंट रिवर्स ऑस्मोसिस। क्या है? ट्रीट ट्रीटमेंट रिवर्स ऑस्मोसिस यानी टीटीआरओ प्लांट के लिए 2020 ग्लोबल वाटर अवार्ड जीता है और संयंत्र को इस वर्ष की श्रेणी के अपशिष्ट जल परियोजना के तहत गौरव से पुरस्कार मिला है। और चेन्नई के कोयम्बेडु में टीटीआरओ प्लांट भारत में सबसे बड़े और तकनीकी रूप से सबसे उन्नत जल पुनः उपयोग संयंत्रों में से एक है। और प्लांटों को Chennai metropolitan water supply and sewerage board यानी C M W S S C के लिए वाबग और I D E technologies द्वारा डिजाइन किया गया है और निर्मित किया गया है। इसके अलावा दोस्तों संयंत्र मल्टी स्टेज ट्रीटमेंट स्कीम का उपयोग करता है जिसमें रैपिड ग्रेविटी सैंड फिल्टर्स और अल्ट्राफिकेशन, उसके अलावा रिवर ऑस्मोसिस और ओजोशन शामिल है। और यह कीटाणु शोधक के लिए ओजोनेशन का उपयोग करने के लिए भारत में पहला पुनः उपयोग की सुविधा है। और ये जो संयंत्र है चेन्नई को हर साल 16 मिलियन से अधिक मीठे पानी से मुक्त करने के लिए अपने उपचरित अपशिष्ट जल के 20% से अधिक का पुनः उपयोग करने वाला पहला भारतीय शहर बनता है। और ग्लोबल वाटर इंटेलिजेंस द्वारा 2006 में ग्लोबल वाटर इंटेलिजेंस की स्थापना पानी, अपशिष्ट जल और विलवीकरण क्षेत्र में पहल को पुरस्कृत करने के लिए की गई थी, जो ऑपरेटिंग प्रदर्शन और नवीन प्रौद्योगिकी अपनाने और टिकाऊ वित्तीय मॉडल के माध्यम से उपयोग को आगे बढ़ा रहे हैं। देन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है दोस्तों कि थम्बू थम्ब माफ कीजिएगा थुम्बी महोत्सवम क्या है? थुम्बी महोत्सव 2020 किस राज्य का प्रथम ज्वेलरी ड्रैगन फेस्टिवल है? तो दोस्तों वो केरल राज्य का ज्वेलरी ड्रैगन फेस्टिवल है। 15 अगस्त 2020 को पहली बार केरल ने ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल 2020, जिसको हम लोग थुम्बी महोत्सव 2020 को world wide fund for nature WWF India state unit द्वारा सोसाइटी फॉर ओडोनेट स्टडीज और थुम्बीपुरम के साथ एक आभासी माध्यम से लॉन्च किया जाएगा। और इसके अलावा केरल से समारोह ये होगा और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जिसको हम लोग इंग्लिश में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बोलते हैं, तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया दक्षिण क्षेत्रीय केंद्र चेन्नई जो तमिलनाडु में है, तो इनके वैज्ञानिक डॉक्टर सुब्रमण्यम के उद्घाटन सत्र को संबंधित तो संबोधित करेंगे, अनाउंस करेंगे। और ये उत्सव जनवरी 2021 में संभवतः राज्य के ड्रैगन फ्लाई शिखर सम्मेलन के साथ संपन्न होगा। देन बढ़ते हैं आगे, थोड़ा और जानते हैं इसमें। त्योहार का आधिकारिक शुभंकर क्या है? पंतलू है, जो कि परिवार में ड्रैगन फ्लीज के जीन्स लिबेलू लिडे, क्या है? लिबेलो लिडू को, माफ कीजिएगा, लिबेलू लिडे को आमतौर पर रेनपूल ग्लाइडर के रूप में मनाया जाता है। और थम्बी महोत्सव 2020 राष्ट्रीय राष्ट्रीय जैव विविधता बोर्ड, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और के सहयोग से W W F India, Bombay natural history society, इसके अलावा इंडियन ड्रैगन फ्लाई सोसाइटी द्वारा आयोजित किए जा रहे राष्ट्रीय ड्रैगन फ्लाई उत्सव 2020 के तीसरे संस्करण का हिस्सा है। और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी और आईयूसीएन प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ जो है आईयूसीएन, इन सब ने मिलकर के काम किया है और पर्यावरण संरक्षण केंद्र भी इसके साथ मिला हुआ है। और अगर इस त्यौहार के प्रमुख बिंदुओं का अगर हम जानें तो इस उत्सव का एक हिस्सा होने के नाते शुरू में प्रशिक्षकों के प्रशिक्षण का आयोजन अधिक लोगों को ड्रैगन फ्लीस पर प्रशिक्षित करने के लिए किया जाएगा ताकि वे विभिन्न आगामी कार्यक्रमों के लिए संसाधन व्यक्तियों के रूप में कार्य कर सके। इसके बाद सितंबर से शुरू होने वाले वेबिनार की श्रृंखला में जनता, विशेषकर बच्चों और युवाओं को टारगेट किया जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों, लोगों की भागीदारी बढ़ाने के लिए, उनके अवलोकन कौशल में सुधार करने के लिए to dragon fly backyard watch की घोषणा की गई है। और आ सॉस, ठीक है ना, एस ओ एस क्या है, आ सॉस और थुम्बीपुरम फेसबुक पेज के तहत एक डिजिटल ऑर्डिनेट नॉलेज हब को भी स्थापित किया जाएगा। इसके अलावा विभिन्न प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया जाएगा। देन बढ़ते हैं हमारे आखिरी क्वेश्चन की तरफ। आखिरी क्वेश्चन हमारा कहता है कि मोबाइल एप्लीकेशन माई आई ए एफ किसने लॉन्च किया है? तो mobile application my A F I A F launch किया है राकेश कुमार भदौरिया ने, ठीक है। अब क्या है, भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स ने प्रमुख इंडियन एयरफोर्स के प्रमुख राकेश कुमार भदौरिया ने एक mobile application my IAF launch किया है और ये ऐप उन लोगों के लिए कैरियर से संबंधित जानकारी प्रदान करेगा जो भारतीय वायुसेना में शामिल होना चाहते हैं। इसके अलावा centre for development of advance computing C-DAC के सहयोग से विकसित किया गया है। ये एप्लीकेशन आईएएफ में शामिल होने के इच्छुक लोगों के लिए कैरियर से संबंधित जानकारी का विवरण प्रदान करता है और ऐप का उपयोगकर्ता अनुकूल प्रारूप एक एकल डिजिटल प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करता है जो आईएएफ में अधिकारियों और एयरमैन दोनों के लिए चयन प्रक्रिया, प्रशिक्षण पाठ्यक्रम, वेतन और भर्ती आदि का विवरण के साथ उपयोगकर्ताओं को नियंत्रित भी किया करता है। और यह भारतीय वायुसेना के में इतिहास और वीरता की कहानियों की भी झलक प्रदान करता है। अब हम बात करें थोड़ा सा इसके स्ट्रैटेजी के बारे में, तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस कौन है, तो विपिन रावत है। इसके अलावा चीफ ऑफ आर्मी कौन है, तो जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, जिनकी ये तस्वीर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, कौन है, जनरल मनोज मुकुंद नरवाने। और उसका अगर एयर चीफ मार्शल की बात करें तो एयर चीफ मार्शल कौन है, राके-, राकेश कुमार सिंह भदौरिया, जिनकी ये तस्वीर स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। और चीफ ऑफ नवल स्टाफ कौन है, तो एडमायरल करमबीर सिंह है, जिनकी तस्वीर ये स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। और विपिन रावत की ये स्क्रीन पे आप तस्वीर देख पा रहे हैं जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट लगा होगा। आपको कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक भी करें, चैनल पे नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस करें।
मिलेंगे अगले सेशन में अगले महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ, अगले महत्वपूर्ण करंट और STATIC_GK के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद दोस्तों।